Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ रहे हैं Microbiology का टॉपिक, जिसके अंदर हमने पीछे बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली थी। आज हम पढ़ेंगे Robert Koch के बारे में, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पेपर में पूछा भी जाता है Robert Koch के बारे में। पीछे हमने लुइस पाश्चर के बारे में डिटेल में पढ़ा था, अब हम जो पढ़ेंगे वो है आपका Robert Koch. Robert Koch जो है आपके, इनका जन्म आपका हुआ था 1843 में, ठीक है, और इनकी डेथ हुई थी 1910 के अंदर, ठीक है। 1843 में जन्म, 1910 में इनकी डेथ हो गई थी। ये कहाँ के रहने वाले थे? जर्मनी के रहने वाले थे। वहाँ पे ये एक फिजिशियन थे। इन्होंने नोबेल प्राइज़ भी जीता था। कब जीता था? 1905 के अंदर, ठीक है। इनको बोला जाता है फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी, ठीक है, क्योंकि इन्होंने ऐसे काम किए हैं जिसकी वजह से इनको क्या बोला जाता है, फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी। ये आपके Robert Koch हैं, ये इनकी फ़ोटो है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे, जैसे लुइस पाश्चर के बारे में हमने पढ़ा था, उनके कंट्रीब्यूशन क्या रहे थे Microbiology में, जिस वजह से उनको फादर ऑफ Microbiology बोला जाता था। वैसे ही आपके Robert Koch ने भी बहुत सारे ऐसे काम किए थे जिसकी वजह से उन्हें फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी बोला था, ठीक है। बैक्टीरियाज की स्टडी उन्होंने ज़्यादा की थी। तो सबसे फर्स्ट जो चीज़ उन्होंने खोज की थी वो थी आपकी स्टेनिंग टेक्निक्स, ठीक है। इन्होंने मतलब स्टेनिंग टेक्निक क्या होती है, स्टेन का मतलब क्या होता है, आपने अगर माइक्रोस्कोप के नीचे बैक्टीरिया देखने हैं तो उसमें आप कलर डाल दीजिए, आपको और अच्छे से दिखेंगे, ठीक है। तो वो टेक्निक जो थी वो इन्होंने खोज करी थी आपकी। देखिए, he describe the method for the easy microscopic examination of bacteria. इन्होंने ही आपको मेथड बताए थे, ठीक है, कि आप बैक्टीरिया को कैसे इजी से इजी एग्जामिन कर सकते हो। इन्होंने क्या किया था, एक ड्राई फिक्स फिल्म बनाई थी, स्टेन किया था जिसको एनिलीन डाई के साथ। 1877 में इन्होंने ये मेथड आपके डिस्क्राइब करे थे, ठीक है। मतलब जो भी आपकी स्लाइड होती है माइक्रोस्कोप के नीचे आप रखते हो, ठीक है, ड्राई करके उसको फिक्स्ड बना लिया था बिल्कुल, और उसमें स्टेनिंग डाली थी एनिलीन डाई से, फिर उसके अंदर आपने बैक्टीरिया देखे थे, ठीक है। तो वो इजी रहता है आपके लिए, अगर आप कलरफुल मटेरियल पे बैक्टीरिया को देखते हो, बैकग्राउंड कलर हो जाएगा और आपके जो बैक्टीरिया हैं वो उभर के आपको उसके अंदर देखने को मिलेंगे। तो ये जो टेक्निक थी स्टेनिंग टेक्निक, आप पढ़ोगे आगे आने वाले चैप्टर्स में, फिर आपको पता चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो इन्होंने कंट्रीब्यूशन किया था वो था आपका हैंगिंग ड्रॉप मेथड, ठीक है। इन्होंने एक हैंगिंग का मतलब क्या होता है, लटकना, ड्रॉप मेथड, इन्होंने ये एक आपका तरीका है जिसकी हेल्प से इन्होंने क्या किया था, बैक्टीरिया की मोटिलिटी मूवमेंट को मेज़र किया था या स्टडी किया था, ठीक है। इन्होंने इस मेथड का यूज़ करके स्टडी किया था आपका बैक्टीरियाज की मोटिलिटी मूवमेंट के बारे में। तो ये भी इन्हीं ने किया था बैक्टीरियाज के बारे में। थर्ड जो इनका काम रहा था वो था आपका method for isolating the pure culture of bacteria. इन्होंने क्या किया था, मतलब आइसोलेट किया था बैक्टीरिया को प्योर कल्चर से, यानी एक कल्चर मीडिया में बैक्टीरिया को ग्रो करवाया, फिर उससे क्या किया था इन्होंने, अलग से बैक्टीरिया को अलग भी किया था। देखिए कैसे यहाँ इन्होंने लिखा हुआ है, by plating out the mixed material on a solid. इन्होंने किया था आपका एक सॉलिड कल्चर मीडिया तैयार कर लिया था, उसमें क्या किया था, मतलब जो आपकी वो स्लाइड होती है उसके ऊपर मिक्स्ड मटेरियल बनाया सॉलिड कल्चर मीडिया के अंदर, और फिर उस मीडिया से आइसोलेट किया इन्होंने पैथोजेंस को, ठीक है, मतलब बैक्टीरियाज को अलग किया था एक कल्चर मीडिया से इन्होंने ग्रो करवा के, ठीक है। फोर्थ जो इनकी चीज़ रही थी, मेन कंट्रीब्यूशन था, वो था आपका डिस्कवरी ऑफ कोजल एजेंट, ठीक है। पॉजिटिव एजेंट इन्होंने ढूंढ के निकाले थे आपके एंथ्रेक्स के, ठीक है। एंथ्रेक्स आपकी एंथ्रेक्स बेसिलाई नाम की आपकी ये डिजीज़ होती है जो एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, ठीक है। उसका जो पॉजिटिव एजेंट है वो इन्होंने खोज के निकाला अठारह सौ छिहत्तर के अंदर। और जो टीबी का आपका ये है पॉजिटिव एजेंट है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई, ठीक है, वो भी क्या इन्होंने ही खोज किया था, इसीलिए टीबी को कोच डिजीज भी बोलते हैं, ठीक है, इन्हीं के नाम पे। तो अठारह सौ बयासी के अंदर इन्होंने माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई को क्या किया था, खोज लिया था। और जो कोलेरा आपका हैजा होता है, ये इन इसका भी जो पॉजिटिव एजेंट है विब्रियो कोलेरा, वो भी इन्होंने खोजा था 1883 के अंदर। तो इन्होंने बैक्टीरियाज को, मतलब कोई सी डिजीज़ किस बैक्टीरिया की वजह से हो रही है उसके बारे में इन्होंने काफ़ी रिसर्च की थी। नेक्स्ट इन्होंने कुछ पोस्टुलेट दिए थे, ठीक है, तो उसको बोला Koch Postulate. ये आपका अलग से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, ये आपका पेपर में पूछ भी लिया जाता है, Koch Postulate के नाम से क्वेश्चन आता है। और एक इन्होंने दिया, एक मतलब जो इन्होंने डिस्कवरी करी थी उसको बोला था कोच फिनोमेना। तो इन दोनों चीज़ों को हम पढ़ते हैं डिटेल के अंदर। सबसे पहले शुरू करेंगे कोच पोस्टुलेट्स के साथ। Koch Postulate क्या है, मतलब कोच ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, Robert Koch ने, ठीक है। उस एक्सपेरिमेंट में इन्होंने मतलब कोई चीज़ खोजी थी और फिर उन्होंने उन उस एक्सपेरिमेंट को आपका पॉइंट वाइज लिख दिया था, तो उन पॉइंट्स को ही आप क्या बोल रहे हो यहाँ पे, Koch Postulate. आपके माइक्रो के एग्जाम में डायरेक्ट ही आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो Robert Koch के बारे में लिखिए, या लुइस पास्चर के बारे में लिखिए, या फिर Koch Postulate के बारे में लिखिए, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन आपके फर्स्ट चैप्टर से इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो Koch Postulate की आपने इंट्रो क्या लिख के आनी है, it was necessary to introduce the criteria to prove the claim that a micro organism isolate from a disease, ठीक है। इन्होंने मतलब क्या एक ये बात ये सामने रखना चाहते थे लोगों के कि एक डिजीज, जो भी डिजीज हो रही है, ठीक, उस डिजीज़ का जो पॉजिटिव एजेंट या माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहेगा, आप उस डिजीज़ पर्सन की बॉडी से उसको आइसोलेट कर सकते हो, ठीक है। ये बात इन्होंने रखी थी। देखिए नेसेसरी था ये इंट्रोड्यूस करवाना, ठीक है, इस क्लेम को प्रूफ करने के लिए जो बात इन्होंने रखी थी कि एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आइसोलेट आप निकाल सकते हो डिजीज से, ठीक है। और वो जो आप एक मान लो एक बीमार इंसान है, उसको टीबी है, ठीक है, टीबी वाले पेशेंट के लंग्स से आप क्या कर सकते हो, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई को निकाल सकते हो, ठीक है। और माइकोट्यूबरकुलाई जब आप उसको आइसोलेट कर लोगे, बाहर ले आओगे, तो ये एक्सप्लेन करना चाहते थे कि ये जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई है इसी की वजह से ये टीबी हुई है, ठीक है। तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आप निकालोगे वो रिलेटेड है उस डिजीज से, इस बात को ये प्रूव करना चाहते थे, इसीलिए इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट के नाम इन्होंने आगे रखे Koch Postulate, ठीक है। इनका जो एक्सपेरिमेंट था वो उसने प्रूव किया कि जो कोजल मतलब कोजल रिलेशनशिप इन्होंने प्रूव की between a micro organism and a specific disease, ठीक है। मतलब इस एक्सपेरिमेंट के बाद ये प्रूफ हो गया कि स्पेसिफिक डिजीज का एक स्पेसिफिक ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है। जैसे टीबी आपकी माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई की वजह से ही होती है, कोलेरा आपका ये विब्रियो कोलेरा की वजह से ही होता है, लेप्रोसी आपकी माइकोबैक्टीरियम लेप्राई से ही होती है। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म और स्पेसिफिक डिजीज के बीच में रिलेशनशिप इन्होंने क्या कर दी थी, प्रूफ कर दी थी, और उसी को क्या बोला जाता है आपका Koch Postulate बोला जाता है। और ये इन्होंने प्रूफ किया था 1876 के अंदर, ठीक है। तो अब इनका फर्स्ट पोस्टुलेट आता है। फर्स्ट पोस्टुलेट क्या कहता है, या जो फर्स्ट इनका पॉइंट है वो क्या कहता है कि organism should be regularly found in the lesion wound of the disease. कोई भी डिजीज है, ठीक है, उसका जो लीजन या वुंड होगा, लीजन मतलब घाव होता है, ठीक है, उस घाव में वो ऑर्गेनिज्म क्या होता है आपका प्रेजेंट होता है। तो organism should be regularly found, आपको लीजन में ही क्या मिलेगा, ऑर्गेनिज्म, पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म देखने को मिलेगा। सेकंड पोस्टुलेट इनका था it should be possible to isolate the organism in pure culture from the lesion. Second बात इन्होंने कही थी कि उस लीजन से, उस घाव से आइसोलेट करना, उस ऑर्गेनिज्म को निकाल लेना पॉसिबल होना चाहिए, ठीक है। उसको आप निकाल के कहाँ रखोगे, प्योर कल्चर मीडिया के अंदर ग्रो करवा के दिखाओगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट इन्होंने क्या लिखा था, इनोकुलेशन करना, inoculation of pure culture into the suitable lab animal. अब आपने क्या किया, एक घाव से माइक्रो ऑर्गेनिज्म को निकाल लिया, बाहर आपने बोतल में कल्चर मीडिया बनाया, उसमें उसको ग्रो करवाया, फिर उस कल्चर मीडिया से आपने क्या करना है, उस कल्चर मीडिया का एक सोल्यूशन लेके आपने किसी एनिमल पे टेस्ट करना है, ठीक है। लैब एनिमल पे आपने क्या करना है, टेस्ट करना है। अब उस लैब एनिमल पे भी वही सेम डिजीज देखने को मिलेगी, वही घाव देखने को मिलेंगे जिस पेशेंट के घाव से आपने वो ऑर्गेनिज्म निकाला है, ठीक है। थर्ड पॉइंट में इन्होंने ये कहा है कि आपने जो लैब में ग्रो करवाया है मटेरियल, उस मटेरियल को आपने लैब एनिमल के अंदर क्या करना है, इंट्रोड्यूस करना है इंजेक्शन की फॉर्म में, ठीक है। और उस एनिमल के अंदर भी जो आपका लेबोरेटरी एनिमल है उसके अंदर भी आपको वही डिजीज देखने को मिलेगी। थर्ड पोस्टुलेट ये था इनका। फोर्थ पोस्टुलेट क्या था इनका, it should be possible to re isolate. अब जो आपका लेबोरेटरी एनिमल है उस एनिमल की बॉडी से भी, उसके लीजन से भी आप उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अलग कर पाओ। री आइसोलेट का मतलब यही है, आप उसको निकाल पाओ, ठीक है। तो ये इनका थर्ड फोर्थ पोस्टुलेट था कि ऐसा भी संभव होना चाहिए, should be possible to re isolate the organism from the lesion produced in the experimental animal, ठीक है। एक्सपेरिमेंटल एनिमल की बॉडी में जो लीजन प्रोड्यूस हुए हैं वहां से भी ऑर्गेनिज्म को निकालना पॉसिबल होना चाहिए। ये चार बातें इन्होंने कही थी। फर्स्ट क्या कहा था, किसी भी मतलब ऑर्गेनिज्म, मतलब किसी भी एनिमल या ह्यूमन की बॉडी में अगर कोई डिजीज़ है, उस डिजीज़ का जो भी वुंड है या लीजन है, घाव है, उसमें से ऑर्गेनिज्म निकालना आसान होना चाहिए। फिर उसको ग्रो करवा के देखेंगे, फिर ग्रो करवाए हुए ऑर्गेनिज्म को आप किसी और एनिमल के अंदर डालोगे, उस एनिमल के अंदर भी वही डिजीज़ कोज होगी और उसके लीजन से भी आप क्या कर सको, उस ऑर्गेनिज्म को निकाल सको। ये चार बातें इन्होंने कही थी। फिर अब इसकी कुछ लिमिटेशंस आती हैं आपकी, मतलब इसके जो Postulate थे ये हर किसी चीज़ पे फॉलो नहीं होते थे, स्पेशली आपके जो वायरस हैं, ठीक है। वायरस एक ऐसी चीज़ है जिसको आप बाहर कल्चर मीडिया में ग्रो नहीं करवा सकते हो, क्योंकि वायरस का जो नेचर है आपका वो लिविंग नॉन लिविंग दोनों तरीके का होता है, ठीक है। वायरस आपकी सिर्फ लिविंग बॉडी के अंदर जाके ही लाइव होते हैं, अदरवाइज अगर वो बाहर सरफेस पे पड़े हैं तो वो आपके कैसे हैं, नॉन लिविंग है, और उसको आप ग्रो नहीं करवा सकते हो आर्टिफिशियल मीडिया में। तो ये जो इनकी थ्योरी थी वो हर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे फॉलो नहीं हो सकती थी, यही इनकी लिमिटेशन थी। तो ये Koch Postulate थे आपके, ये आपके पेपर में आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कोच फिनोमेना क्या था। कोच फिनोमिना आपका क्या था, देखिए कोच फिनोमिना मतलब इसके अंदर क्या किया था इन्होंने, ये भी एक एक्सपेरिमेंट ही था जिसका नाम कोच फिनोमिना रख दिया गया है आपका। कोच ने 1890 के अंदर ऑब्जर्व किया था एक पिग को, ठीक है, गिनिया पिग था जो इन्फेक्टेड था, ठीक है, पहले से ही इन्फेक्टेड था, उसको उन्होंने ऑब्जर्व किया, ठीक है। उसके अंदर कैसा इन्फेक्शन उनको देखने को मिला, बेसिलस नाम के बैक्टीरिया से उनको क्या देखने को मिला, उसमें इन्फेक्शन देखने को मिला, ठीक है। तो फिर जब कोच ने क्या किया, उस पिग के अंदर जो पहले ही इन्फेक्टेड था उन्होंने ट्यूबरकुल बेसिलाई नाम का बैक्टीरिया या उसका कुछ पार्ट उसकी बॉडी में दोबारा से इंट्रोड्यूस करवा दिया, ठीक है। पहले ही पिग क्या था, इन्फेक्टेड था बेसिलस से, तो फिर कोच ने क्या किया, कोच ने फिर क्या किया, ट्यूबरकुल बेसिलाई नाम का बैक्टीरिया उसकी बॉडी के अंदर दोबारा से डाल दिया। तो उस पिग की बॉडी ने हाइपर रिस्पॉन्स शो किया आपका, बहुत ज़्यादा ही रिस्पॉन्स शो किया। इसी एक्सपेरिमेंट को आपका क्या बोलते हैं, जो मतलब रिस्पॉन्स पिग की बॉडी से आया उसी को आप हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन बोलते हैं, और वहीं से मतलब हम हाइपर सेंसिटिविटी नाम के टॉपिक को पढ़ना शुरू हमने किया है, और इस रिएक्शन को ही आपका कोच फिनोमिना बोला गया था, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट चैप्टर जिसके अंदर हमने लुइस पाश्चर, हिस्ट्री, Microbiology की पढ़ी और कोच फिनोमिना पढ़ा, ठीक है। बहुत ईजी ईजी करके मैंने कोशिश की है आपको ये समझाने की, आई होप आपको ये समझ आए हो। थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।